आप सभी लोगों का स्वागत है मेरे चैनल में। कैसे हैं आप? मैं तो ठीक हूँ और आशा करती हूँ आप सब लोग भी ठीक होंगे। आज का जो डिज़ाइन है बहुत ही अलग सा है, बिल्कुल यूनिक सा डिज़ाइन है और हम इसको सिंगल कलर में बनाएंगे। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने ये देखिएगा, ये ऊल ली है जो पिंक कलर की है, बेबी पिंक कलर है ये। और इस डिज़ाइन को हम लेडीज के कार्डिगन में डाल सकते हैं, जैकेट में डाल सकते हैं, गर्ल्स का कोई भी प्रोजेक्ट डाल बना रहे हैं तो उसमें भी डाल सकते हैं, जेंट्स स्वेटर में भी डाल सकते हैं, जैकेट में भी डाल सकते हैं, बेबी सेट में भी डाल सकते हैं, सॉक्स या कैप जो भी बना रहे हैं आप, हर तरीके से ये सूटेबल डिज़ाइन रहेगा। चलिए चलते हैं अपने डिज़ाइन की तरफ। ये देखिएगा, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए मैंने ट्वेंटी वन यानी इक्कीस फंदे लिए हैं और ये आठ आठ फंदों के मल्टीपल इसके डिज़ाइन के अकॉर्डिंग हमें चाहिए। दो फंदे इसमें आपके एक्स्ट्रा होने चाहिए। पहला फंदा है ये मेरा एक्स्ट्रा है, इसको मैं उल्टा बना लो चाहे सीधा, आप जैसी मर्जी आपकी बनाना। पहले वाला फंदा धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो और ये तीन। धागा अपनी साइड करेंगे, पांच फंदे हम उल्टे बनाएंगे, यही हमारे डिजाइन के फंदे रहेंगे। दो तीन चार और ये पाँच। इन्हीं फंदों को बार बार हम रिपीट करेंगे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, एक दो और ये तीन। धागा अपनी साइड, पांच फंदे उल्टे बनाएंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच। धागा पीछे, तीन फंदे डिजाइन किए हैं लास्ट वाले, एक दो और ये तीन। ठीक है, दो फंदे जो मेरा डिजाइन के हैं एक्स्ट्रा, एक ये एक उधर था। इसी तरह से आपके फंदे होने चाहिए। ट्वेंटी वन फंदे हैं, आठ आठ फंदों के मल्टीपल डिजाइन है। सेकंड रो है डिजाइन की और उल्टी साइड है। पहले वाला फंदा इसमें मेरा एक्स्ट्रा है तो मैं इसको उल्टा बना रही हूँ उल्टी साइड से। धागा अपनी साइड है, तीन फंदे ये वाले सीधे बनाऊंगी उल्टी साइड से। ये देखिएगा धागा ऊपर से लेंगे, उल्टी साइड है, सेकंड रो है, ऊपर से लिया, ये देखिएगा धागा ऊपर से लिया, एक दो और ये तीन। ये वाला फंदा जो हमने ऊपर से लिया था इसको हम इन तीन फंदों के ऊपर से गिरा देंगे इस तरीके से। पांच फंदे फिर से हम सीधे बनाएंगे, एक दो तीन चार और ये पाँच। धागा अपनी साइड लाएंगे, फिर से तीन फंदे हैं जो ये, इनको भी सीधा बनाएंगे, धागा ऊपर से लेकर, ये देखिएगा एक दो और ये तीन। जो ये धागा हमने ऊपर से लिया है इनके तीनों के ऊपर से उतार देंगे, ये ऐसे। ठीक, पांच फंदे फिर से सीधे बनाएंगे, एक दो तीन, चार और ये पाँच। धागा फिर से अपनी साइड लाएंगे, तीन फंदे सीधे बनाएंगे लेकिन धागा ऊपर से उतारें, एक, दो और ये तीन। जो ये ऊपर से हमने एक फंदा डाला था तो इनके ऊपर से हम उतार देंगे ऐसे। धागा अपनी साइड, लास्ट फंदा है, उल्टा या सीधा आप जैसा मर्जी बनाना, मैंने उल्टा बनाया है। डिजाइन की थर्ड रो है और सीधी साइड है। पहले वाला फंदा मैं इसमें उल्टा ही बना लूँगी। जो ये दो, ये तीन फंदे हैं इनको सीधा बनाऊंगी। तीनों को सीधा बनाया, धागा अपनी साइड, पांच फंदे बीच के उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार और ये पाँच। धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे सीधे। इसी तरह से बनाते हुए पूरी रो को अपनी रिपीट करेंगे। चलिएगा बना लेते हैं। ये देखिएगा डिजाइन की फोर्थ रो है। फोर्थ रो भी हम ऐसे बनाएंगे जैसे हमने सेकंड बनाई थी। पहले वाला फंदा मेरा इसमें उल्टा बना लिया, धागा अपनी साइड है, तीन फंदों को मैं सीधा बनाऊंगी ऐसे ऊपर से लेते हुए धागा, दो और तीन, और इसको मैं ऊपर से उतार दूंगी। जितनी भी उल्टी रो आएंगी हमारी सब इसी तरह से बनेंगी। पांच फंदे ये फिर से हम अपने सीधे ही बनाएंगे। फोर्थ रो है डिजाइन की। चलिएगा कर लेते हैं इसी तरह से पूरी रो को। ये ऊपर से उतारनी है हमें। अब ये देखिएगा यहाँ पे फिफ्थ रो है। फिफ्थ रो में हमें पहले वाला फंदा हम एक्स्ट्रा जो है उल्टा बना लिया, तीन फंदे सीधे बनाएंगे, धागा अपनी साइड लाएंगे, दो फंदों का एक करेंगे। यहाँ पे फिफ्थ रो है डिजाइन की, दो किया, धागा पीछे किया, जो ये बीच वाला फंदा है बिल्कुल इसके नीचे लेकर आएंगे, एक दो तीन चार, इसमें चार वाले में, और यहाँ से हम एक फंदा निकालेंगे लंबा सा इस तरीके से, और जो बीच का फंदा है इसको सीधा बनाएंगे, वापस इसी में डालेंगे, एक फंदा और निकालेंगे, लंबा सा करेंगे थोड़ा, धागा अपनी साइड लाएंगे, दो फंदों का एक बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे, तीन फंदे बीच के सीधे बनाएंगे, एक दो और ये तीन, धागा अपनी साइड, दो फंदों का एक बनाएंगे। जो ये बीच वाला फंदा है धागा पीछे करेंगे, एक दो तीन चार, इसमें जो नीचे चौथे वाले में है इसमें वापस डालेंगे ऐसे, और एक लंबा सा फंदा बनाएंगे, बीच का फंदा सीधा बनाएंगे, वापस इसी में डालेंगे सेम, लंबा सा लूप फिर निकाल लेंगे फंदा ऐसे, और धागा अपनी साइड, और दो फंदों का एक कराएंगे, धागा पीछे, तीन फंदे फिर से सीधे बना देंगे। ये हमारे डिजाइन की फिफ्थ रो है और सिक्स्थ रो हम सेम बिल्कुल ऐसे ही बनाएंगे जैसे हम बनाते आ रहे हैं। चलिएगा बना लेते हैं। पहले वाला उल्टा, धागा अपनी साइड, तीन फंदों को सीधा बनाएंगे, एक, दो और तीन। और ये वाला जो धागा हमने ऊपर से लिया था इनके ऊपर से हम उतार देंगे। उल्टी साइड से जितनी भी आएंगी सभी रो को हम इसी तरह से बनाकर कंप्लीट करते जाएंगे इस तरीके से। बीच के पांच फंदे भी सीधे बनाएंगे। ये जितने भी हमारे उल्टी साइड से तीन फंदे हैं जो सीधे बनाएंगे, इनको हम हमेशा ऐसे ही बनाएंगे, ठीक है। चलो करते हैं इनको पूरी रो इसी तरह से रिपीट। जब ये देखिएगा छह रो बन गई मैं ये डिज़ाइन मेरा इस तरह का आया है। जब ये छः छः रो हम बनाते हुए जाएंगे ना, तो इसका डिज़ाइन का हमारे ये इतना प्यारा सा फाइनल लुक
बनता हुआ आएगा। अगर आपको ये मेरा डिज़ाइन पसंद आया हो या आपको मेरे बताने का तरीका पसंद आया हो तो प्लीज़ इस वीडियो को आप लाइक करना, शेयर करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। वीडियो देखने के लिए thank you.